हेलो दोस्तों, KLD classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये है बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि स्वयं के लिए खतरा बनता मनुष्य। अब आप सोच रहे होंगे कि ये ऐसा कैसे टॉपिक हो गया कि आज आदमी ही आदमी का सबसे बड़ा दुश्मन हो गया। तो मैं आज आपको पाँच से छः ऐसे एग्जाम्पल लेके बताऊंगा कि किसके माध्यम से या किस तरह से एक आदमी या एक मानव किस तरह से मानव का ही सबसे बड़ा दुश्मन बन चुका है। समस्त ब्रह्मांड में अब तक अगर कहीं जीवन पूरी तरह से फल फूल रहा है तो वह हमारी धरती यानी कि पृथ्वी है। सदियों बीत गए जब इस ग्रह पर ज़िंदगी की शुरुआत हुई थी। इस दौरान सभ्यता ने कई खतरे भी झेले, लेकिन हर मुसीबत के बाद भी इस ग्रह पर जीवन बचा रहा। पर सवाल ये है कि क्या अब कितने दिन पृथ्वी पर जीवन संभव है। जिस तरह से आपने कोरोना वायरस देखा, उसके साथ साथ और प्रभाव आप देख रहे हैं, चाहे वो परमाणु हथियार है, परमाणु बम, एटम बम हर देश बना रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, क्या लग रहा है कि आगे और ये दुनिया चल पाएगी, आगे हम और दिन तक जीवित हो पाएंगे? इन सब प्रश्नों के जवाब आज हम इस वीडियो के माध्यम से आप सभी से शेयर करेंगे। आज के समय के हिसाब से यह एक मुश्किल सवाल है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में पूरी दुनिया में कोरोना वायरस का जो आतंक मचा हुआ है, इस वायरस का इतना अधिक खौफ हो गया है कि पहले चीन, उसके बाद इटली, ईरान और दुनिया के अन्य देश अपने आप को पूरी तरह से लॉकआउट या जो तालाबंदी होता है वो पूरी तरह से उसमें बदल दिए हैं। इस संक्रमण की उत्पत्ति के पीछे विशेषज्ञ चीन देश की एक साजिश मान रहे हैं, क्योंकि कुछ सबूत भी मिले। अभी हम सबूत के बारे में भी आपसे बात करेंगे कि जिस तरह से अमेरिका सरकार ने, ट्रंप ने सीधे कहा है कि ये जो कोरोना वायरस है ये चीन की एक साजिश है। दावा ये भी किया जा रहा है कि यह एक ऐसा प्रलय होगा जिसे इंसान ने अपने हाथों से रचा है, और अगर हालत काबू न किए गए तो इससे धरती से जीवन के खतरे होने का जो संकट है, जो पहले मैंने आपको बताया कि अब ज़्यादा दिन संभव नहीं लग रहा है कि जिस तरह से ये खतरे धीरे धीरे इंसान के ऊपर बढ़ रहे हैं। आज से करीब चार महीने पहले दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में एक घोषणा की गई थी कि अब इस धरती और इसके जीवन के महाविनाश का खतरा पहले की तुलना में कई गुना बढ़ चुका है। यह अनुमान the bulletin of the atomic scientist ने लगाया था। इस रिपोर्ट में युद्धक जो खास करके जो परमाणु हथियार होते हैं उसके हथियारों की मौजूदगी, विध्वंसकारी टेक्नोलॉजी, झूठी खबरें जो फैल रही हैं, चाहे वो ऑडियो हो या वीडियो जिस तरह से फैली है उसको लेकर, और अंतरिक्ष में सैन्य ताकत जैसे अमेरिका बना चुका है, चीन भी बना चुका है, उसी तरह से भारत भी अब अंतरिक्ष में अपनी सैन्य सेवाएं वहाँ पर तैनात करने की कोशिश कर रही है। और हाइपरसोनिक हथियारों की बढ़ती होड़ के कारण से माना जा रहा था कि इस संस्था ने बताया कि आगे जो जो आगे समय आएगा, आने वाला समय है, वह एक विनाशकारी होगा। लेकिन इसके पहले, ये होने से पहले, हाइड्रोजन बम या युद्ध होने से पहले, इसके पहले ही आपका कोरोना वायरस आ गया, जिसके बारे में किसी को कोई भी जानकारी नहीं थी, चाहे ये आपका बुलेटिन हो या इसके अलावा और जो संस्थाएं हैं जो सर्च करती हैं कि क्या होने वाला है, आगे क्या हो सकता है दो साल चार साल में, किसी को कोई खबर नहीं थी ये कोरोना वायरस आएगा और इतना खतरनाक रूप लेगा। महाविनाश चाहे जिस कारण से आए, इसके खतरे का अंदाज़ा देने वाली प्रलय की घड़ी डूम्सडे क्लॉक के मुताबिक घड़ी में आधी रात का वक्त ये एक घड़ी, अभी इसके बारे में हम इसकी क्या क्वालिटी है, क्या खासियत होती है, उसके बारे में हम बात करेंगे। इस घड़ी के माध्यम से पहले ही बताया दिया गया था कि पूरे दुनिया में एक बहुत ही बड़ा खतरा आने वाला है। तो वही कहा गया है कि घड़ी डूम्स के क्लॉक के मुताबिक घड़ी में आधी रात का वक्त होने में जितना कम समय रहेगा, दुनिया की तबाही का खतरा उतना ही नज़दीक रहेगा। सच बात तो ये है कि वर्ष दो हज़ार बीस में महाविनाश का जितना बड़ा खतरा बताया गया था, वैसा खतरा इससे पहले दो हज़ार अठारह और उन्नीस में भी बताया गया था। उसके पहले उन्नीस सौ तिरपन में भी इस जो आपका डूम्स की जो घड़ी है इसके माध्यम से बताया गया था। यहाँ पे आप इमेज देखिए, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, यही घड़ी है आपकी डूम्स के। ये अगर रात के बारह बजे पे पहुँच जाएगी तो पूरी दुनिया खत्म हो जाएगी। तो समझिए कि सबसे विनाशकारी हो जाएगा। तो यहाँ पे ये घड़ी है और ये देखिए यही है कि पहले इसके पहले भी इसने अनुमान लगाया था, दो हज़ार अठारह में बताया था, दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार बीस और इसके पहले उन्नीस सौ तिरपन में भी बताया था कि बहुत ही भयंकर एक तरह से तबाही दुनिया में मचने वाली है, क्योंकि उन्नीस सौ बावन में ही अमेरिका ने सबसे पहले इस तरह से परमाणु परीक्षण किया था। तो वही बताया गया था कि उन्नीस सौ तिरपन में बहुत ही भयंकर और आया भी था जो शीत युद्ध हुआ, ऐसी जो घटनाएं उस समय घटित भी हुई थी। ध्यान रहे कि डूम्सडे क्लॉक एक सांकेतिक घड़ी है जो मानवीय गतिविधियों के कारण वैश्विक तबाही की आशंका को बताया है। घड़ी में रात के बारह बजने पर भारी तबाही का संकेत माना जाता है। अगर ऐसा इसमें हो जाता है, ये जो सुई आप देख रहे हैं यहाँ पर एक व्यक्ति है जो वैज्ञानिक है वो इसको सेट कर रहा है, अगर ये इस तरह से दोनों हो जाएगा तो बहुत ही भयंकर तबाही मानी जाएगी। अब यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ कि इंसानों का किस तरह से योगदान है जिसके कारण से आज इंसान ही इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है। असल में जिस तरह से अब तक कोरोना वायरस के आगे दुनिया हार मान रही है, इससे यह आशंका लगाई जा रही है कि अब धरती से मानव सभ्यता का विनाश होने वाला है और इसके पीछे सबसे बड़ा हाथ हम इंसानों का ही है, क्योंकि शक के घेरे में चीन देश है। अमेरिका ने तो सीधे शब्दों में चीन की बुराई की है और सरकार को इस तरह से बताया है कि आरोप लगाया है कि इसकी गलती के कारण से ही ये फैला हुआ है। और दावा किया जा रहा है कि आमतौर पर जानवरों में पाए जाने वाले कोरोना या corona virus की शुरुआत दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में चीन के वुहान प्रांत के फ्रेश सी फूड मार्केट से हुई थी। बताया ये जाता है कि यह वुहान में स्थित उस प्रयोगशाला का है जिसमें खतरनाक वायरसों पर रिसर्च किया जाता है। ये आप यहाँ पे देखिए, ये वाला देखिए, ये सब सी फूड है, वो उसको आप मत देखिए, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे देखिए, ये आपका जो है, मैं आपको बता रहा हूँ कि वुहान में स्थित प्रयोगशाला, यहाँ पर किया जाता है बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड हर चीज़ के बारे में, जो वायरस है आने वाले होते हैं, सारे चीज़ों के बारे में यहाँ पे रिसर्च किया जाता है। वुहान स्थित जैव प्रयोगशाला, इसका पूरा नाम पी फोर है, पर दुनिया भर की मीडिया के मीडिया ने पहले ही शक जताया था कि कोरोना वायरस चीन के बायोलॉजिकल हथियारों की खतरनाक योजना से फैला है। इस शक की एक वजह यह भी है कि चीन के वुहान में न्यूमोनिया का जब पहला केस नजर आया था तो उससे कुछ दिन पहले ही चीन के उपराष्ट्रपति चुपचाप वुहान क्षेत्र में पहुंचे हुए थे। तो इसीलिए ये पूरा शक जो क्लियर हो जाता है। इसीलिए अमेरिका ने इसका पूरा तरह से जो है आरोप प्रत्यारोप चीन के ऊपर लगाया। सवाल यह भी उठाया जाता है कि वे वहां पर जैविक हथियारों की योजना की प्रगति को देखने गए थे कि क्या हो रहा है, कितना प्रोग्रेस हुआ, क्या किसी देश को पता तो नहीं चला ना, क्योंकि ऐसे चीन के कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर दूसरे देशों के लोगों को, दूसरे देशों की मीडिया को जाने की अनुमति नहीं दी गई है। इसको लेकर ही जैविक हथियारों पर अध्ययन करने वाले इजराइल के एक पूर्व मिलिट्री इंटेलिजेंस अधिकारी ने दावा भी किया था कि कोरोना वायरस चीन के इसी पी फोर लैब में तैयार किया गया है। जैविक हथियारों के रूप में कोरोना वायरस को विकसित करने में चीन की भूमिका भले ही संदिग्ध रही हो, लेकिन बीते बीस वर्षों में देखा जाए तो संक्रमण की पैदावार और उसके प्रसार ने साफ संदेश दिया है कि इंसानी सभ्यता अगर नष्ट होती है तो उसके लिए कोई बाह्य कारक नहीं जिम्मेदार है, बल्कि मनुष्य ही सबसे बड़ा उसका जिम्मेदार। मनुष्य द्वारा बनाए परमाणु बम की जंग से खत्म होगा। अगर ये नहीं हुआ तो फिर ग्लोबल वार्मिंग से, जलवायु परिवर्तन की समस्या से उसका जीवन हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। आज देख रहे हैं कि पूरी दुनिया, पूरा ऐसा कोई देश नहीं बचा पूरी दुनिया में जो ग्लोबल वार्मिंग से जो प्रभाव हो रहे हैं उससे मना नहीं कर सकता। पिछले अगर दस से पंद्रह वर्षों के आंकड़े पर नज़र डालें तो ऐसे कई वायरस हमारे सामने आए हैं जिनके प्रभाव आज की तुलना में कहीं ही कहीं ज़्यादा भयानक रूप था। आज तक पूरी दुनिया में अगर वायरस के कारण मौत सबसे अधिक हुई है तो वह था स्पेनिश फ्लू। उन्नीस सौ अठारह में लगभग पूरी दुनिया में बारह करोड़ से अधिक लोगों की मौत हो गई थी। ये उन्नीस सौ अठारह में लगभग आज से एक सौ साल पहले ये घटनाएं घटित हुई थी। अब यहाँ पर हम पाँच से छः ऐसी जो घटनाओं घटित हुई थी वायरस के कारण से, उसका हम एग्जाम्पल लेके आपको बताएंगे। तो सबसे पहला हमारा होगा सार्स। इसके बारे में आपने सुना भी होगा। ये भी यही आपको समझना होगा कि सबसे अधिक जो वायरस जो फैलते हैं वो सबसे अधिक चीन में के चीन देश में ही क्यों फैलते हैं। ये भी एक प्रश्न अभी हम पूछेंगे आपसे। तो यहाँ पे सबसे पहला हमारा है यही है सार्स के बारे में। तो सार्स को इस तरह से बताया जाता है कि दो हज़ार दो और तीन में फैली सार्स, जिसे हम सार्स को पूरा नाम होता है सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ने चीन में खूब तबाही मचाई। इसका प्रभाव चीन में लगभग सात महीनों तक था और चीनी सरकार के डाटा के अनुसार, उसके आंकड़े के अनुसार लगभग नौ सौ लोगों की मौत इसके कारण से हुई थी। नुकसान सिर्फ जान भर का नहीं हुआ था, बल्कि एशिया प्रशांत क्षेत्र की एयरलाइंसों की कमाई पर उस समय लगभग छः अरब डॉलर की कमी दर्ज की गई थी और पूरी दुनिया की जी डी पी को लगभग तैंतीस अरब डॉलर का नुकसान इस सार्स के माध्यम से दो हज़ार दो और दो हज़ार तीन के सेशन में हुआ था। इसके बाद हमारा दूसरा नंबर है स्वाइन फ्लू। इसके बाद स्वाइन फ्लू ने दो हज़ार नौ और दस में सार्स की तरह ही पूरी दुनिया में अपना आतंक रूप दिखाया था। मेडिकल जर्नल the Lancet में छपे एक लेख के दावे के अनुसार फ्लू से पूरी दुनिया में लगभग छः लाख लोगों की मौत हुई थी, लेकिन सरकार ने सिर्फ बीस हज़ार लोगों को बताया था कि सिर्फ बीस हज़ार लोग ही मारे गए थे। तीसरे नंबर का है ईबोला। स्वाइन फ्लू के बाद दुनिया भर में ईबोला वायरस का हंगामा मचा था।
इसका सबसे अधिक प्रभाव पश्चिमी अफ्रीका में देखा गया। दो हज़ार चौदह में इसके कारण से करीब बारह हज़ार लोगों की मौत हुई थी। विश्व बैंक ने इसके लिए पर्यटन आदि क्षेत्रों में हुई कमी के कारण अर्थव्यवस्था में करीब दो पॉइंट दो अरब डॉलर के नुकसान होने की बात बताई थी। इसके बाद हमारा चौथा नंबर है जीका वायरस। इसके बाद मच्छरों के जरिए फैलने वाले जीका वायरस ने वर्ष दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सत्रह के बीच दक्षिण अमेरिका और कैरेबियाई जो देश हैं, देशों में इतना कहर बरसाया कि इससे करीब लगभग बारह करोड़ लोगों की ज़िंदगी के संकट में पड़ जाने का अनुमान लगाया गया और उस समय इन देशों की अर्थव्यवस्था को लगभग अट्ठारह अरब डॉलर का नुकसान हुआ था। यहाँ पर एक सवाल ये बनता है, सवाल ये है कि ये वायरस जनित संक्रमण महाविनाश की आशंका क्यों पैदा कर रहा है? आखिर में ये समय समय पे, चाहे वो सार्स हो, स्वाइन फ्लू हो, कोरोना वायरस, आखिर में क्यों फैल रहा है? सच बात तो ये है कि इसके पीछे खान पान की बिगड़ती शैलियाँ, दवाओं के गलत इस्तेमाल, कामकाज के लिए ग्लोबल आवाजाही आदि कारणों को भी गिना जा सकता है। और इसके प्रभाव से ये हुआ कि हम उन्हें कमज़ोर करने के बजाय और मजबूत कर रहे हैं, क्योंकि चीन में सबसे अधिक लोग होते हैं या चीन में पूरी दुनिया में सबसे अधिक लोग हैं जो वहाँ पे जानवरों का इस तरह से सेवन करते हैं, चाहे कच्चे मांस के रूप में या पकाकर। एक आंकड़े के अनुसार कोरोना वायरस से पहले वाले बीमारी को देखा जाए तो उन्नीस सौ तिहत्तर से लेकर अब तक तीस नई बीमारियों ने मानव समुदाय को घेर लिया और इस तीस में से लगभग बीस से बाईस ऐसी जो वायरस या जो बीमारियां होती हैं वो चीन के माध्यम से ही फैलती है। बाद में दूसरे देशों में आके भड़ाम से पूरा इस तरह से आतंक मचा देती हैं, जैसे आज कोरोना वायरस है। बताया ये भी जा रहा है कि आपके जो वायरस हैं वे अपने रूप समय समय पर बदलते रहते हैं और उसका सबसे बड़ा एक उदाहरण आपका कोरोना वायरस है, इस जिसके कारण उनको रोकने और ख़त्म करने वाले दवा सही से काम नहीं करेंगे। और और इन सब बातों के अलावा एक बात और सामने आई है कि दुनिया भर के ज़्यादातर देश ऐसे खतरों की बातों को अर्थव्यवस्था चौपट होने की बात आशंका को स्वीकार ही नहीं करते। इसके अलावा वे जनता को इस बारे में न तो जागरूक करते हैं और न ही उनकी जान बचाने को प्राथमिकता ही देते हैं। और ऐसे में हर बार की तरह एक जगह पर फूटा संक्रमण कुछ ही समय में पूरी दुनिया को अपने चपेट में ले लेता है। जिस तरह से शुरू हुआ चीन से, वह धीरे धीरे चीन में ख़त्म हो चुका। आज इस समय एक एक दो मामला एक एक दो दो दिन पर आ रहा और आज पूरी दुनिया में, ईरान में देख लीजिए, इटली में देख लीजिए और भारत में लगभग दो सौ पच्चीस और छब्बीस बताया जा रहा है इस समय प्रेजेंट टाइम में। तो यहाँ पर दो से तीन प्रश्न बनते हैं। पहला प्रश्न ये कि अधिकतर बीमारियाँ चीन से ही क्यों फैलती है? क्या वहाँ पर ये इस तरह से जो अभी हमने बताया कि पी फोर जो लैब है वहाँ पे बनाया जाता है, या वहाँ पे जो जानवरों का अधिक से अधिक लोग सेवन करते हैं उसके कारण से फैलता है, क्या कोई और कारण है जिसके कारण से हमेशा कोई ना कोई बीमारी चीन में हर साल फैलती है, भले ही लोगों को पता ना रहे, बाद में ये पता चलता है अच्छा इस देश से फैला है। दूसरा सवाल यह है कि और अगर यह वुहान के प्रयोगशाला में तैयार किया जा रहा था तो सभी देश मिलकर चीन पर तुरंत कार्रवाई करें, उसके ऊपर प्रतिबंध लगाएं, चाहे वो जो लैब है वुहान क्षेत्र में है उसको पूरी तरह से बैन किया जाए और जो भी हो सके आर्थिक और जो अन्य देशों में नुकसान हुआ उसकी भरपाई भी चीन से लिया जाए। इसी प्रकार से बने रहिए। बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का के एल डी classes की ओर से धन्यवाद। इसी प्रकार।